नमस्कार, मैं हूं praveen gautam। दोस्तों, Modi जी के राज में कमाल का अमृतकाल आ गया है। अक्सर जब पुलिस रेड करती है तो हथियार जब्त किए जाते हैं, गोला बारूद आदि जब्त किया जाता है, लेकिन अब किताबें जब्त की जा रही हैं। मानो पत्रकारों की कलम और किताबें ही गोला बारूद बन गई हैं। ये वरिष्ठ पत्रकार Urmilesh है, इनके घर भी रेड की गई और इनके घर से मोबाइल, लैपटॉप के अलावा किताबें जब्त करने की भी खबर आई है। Urmilesh जी न्यूज क्लिक से जुड़े रहे हैं। Abhisar Sharma सहित कई पत्रकार जो न्यूज क्लिक से जुड़े हैं, न्यूज क्लिक के लिए वीडियो बनाते थे या लिखने का काम करते थे, उनके घर रेड की गई है। कई पत्रकारों पर यूएपीए लगाने तक की संभावना जताई जा रही है। दोस्तों, पुलिस की ऐसी कार्रवाई पर क्या कहते हैं वरिष्ठ पत्रकार Deepak Sharma? कहते हैं कि चैनल के मालिक से कमाई का सोर्स जानना है तो बेशक पुलिस पूछताछ करे, कौन रोक रहा है, लेकिन किसी यूट्यूब चैनल से जुड़े पत्रकारों के यहां छापे मारना, उन्हें थाने तक ले जाना आपातकाल के दौर जैसा है। ये सरकार की बेचैनी जाहिर करता है। सवाल करने वाले पत्रकारों से इतना डर हार के लक्षण है। तो Deepak Sharma कहते हैं कि अगर आपको न्यूज क्लिक की फंडिंग जाननी है तो सिर्फ उनके मालिक से पूछताछ करिए, मालिक से पूछताछ करिए कि पैसा कहां से आ रहा है, अकाउंट्स की जांच करिए। लेकिन पत्रकारों पर ऐसी कार्रवाई समझ से परे दिखाई देती है। इसके अलावा वरिष्ठ पत्रकार रणविजय सिंह क्या कहते हैं, सिर्फ छापेमारी से काम नहीं चलेगा, पत्रकारों के घर पर बुलडोजर भी चलाया जाए। मतलब खबर करने की हिम्मत कैसे हुई, लोकतंत्र का भूत चढ़ा है क्या? यही समय है संदेश साफ हो, यहां रहना है तो फलाने फलाने कहना है और सवाल सिर्फ ये पूछना है आप आम कैसे खाते हैं। Sakshi Joshi कहती हैं, फिर कहेंगे प्रेस फ्रीडम इंडेक्स की रैंकिंग झूठी है। सच कहा झूठी ही है, क्योंकि असली रैंकिंग के मुताबिक तो हम अब तक आखिरी रैंक पर होने चाहिए थे। पत्रकार Sohit Mishra क्या कहते हैं, एक तरफ साहब खुद यूट्यूब पर आ रहे हैं, दूसरी तरफ यूट्यूब पर काम कर रहे पत्रकारों के घर पर छापेमारी हो रही है। सुबह सुबह पत्रकारों के घरों में इन अधिकारियों का पहुंचना, उनके लैपटॉप और फोन को सीज करना, यह बताता है कि 2024 की तैयारी शुरू हो गई है और बोलने वालों पर कार्रवाई होगी। वरिष्ठ पत्रकार Sukesh Ranjan कहते हैं, न्यूज क्लिक की फंडिंग की जांच करिए, लेकिन यूएपीए के तहत पत्रकारों पर मामले दर्ज कर उन्हें उठा लेना दरअसल हम सबों को डराने की कोशिश है। सरकार तुरंत इसका संज्ञान ले। तो देश के पत्रकार सवाल उठा रहे हैं कि क्या Modi सरकार सवालों से डर गई है? अगर आपको न्यूज क्लिक की फंडिंग की जांच करनी है तो मालिक से पूछताछ करें, अकाउंट देखने वालों से पूछताछ करें। कोई भी पत्रकार किसी भी संस्थान में काम करता है, उसका काम होता है वीडियो बनाना या लिखना, वो पैसे की फंडिंग नहीं देखता। Abhisar Sharma या Urmilesh जैसे पत्रकार पैसे की फंडिंग नहीं देखते, या तो वीडियो बनाते हैं या अपनी लेखनी से अपनी खबर दर्शकों तक पहुंचाते हैं। इनका काम फंडिंग का जुगाड़ करना नहीं होता, ये सरकार को समझ लेना चाहिए। तो अगर आपको पूछताछ करनी है न्यूज क्लिक के लिए तो आप करिए कि पैसा चीन से आ रहा है, ऑस्ट्रेलिया से आ रहा है, अमेरिका से आ रहा है, मालिक से पूछताछ करिए। पत्रकारों को इस तरह डिटेन करना सही नहीं है। आप न्यूज क्लिक के पत्रकारों पर इस तरह की कार्रवाई को लेकर क्या सोचते हैं, comment बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो thanks के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार।